हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको 2018 की The Cult Pit यह मूवी एक्सप्रेंड करने वाला हो इसमें एक आदमी की वाइफ का मर्डर होता है पर उसके बाद इस आदमी के फ्रेंड पर ही सबका शक जाता है पर इसकी खुद इन्वेस्टिकेशन यह आदमी करने लग जाता है इसके बाद इ लॉपकर देखने के लिए पुलिस उसे रोकते है पर वो देख लेता है कि जॉन की वाइफ का मर्डर हो चुका है और बाहरी स्टेरकेस पर रो रहा होता है इसके बाद डायर्क में छे मैने गुजर गए है यह दिखता है और जॉन अब इस मर्डर की इन्वेस्टिकेशन आ करने लग चुका है पार्किंग लॉट में एक आदमी का वेट कर रहा होता है यह आदमी जब उससे दिखता है तो उसे किर्णैप कर लेता है यह इंडा जॉन को कॉल करने का बहुत ट्राय करती है पर जॉन का कॉल ही नहीं लगता तो अपने लॉयर से कहती है तुम जाना रुको मैं जल्दी से जॉन के घर जाकर आती हो लॉयर कहता है कि ऐसा कुछ भी मत करो हम उसे जबरदस्ते नहीं कर सकते टेस्टीमोनी देने के लिए अगर हमने की तो कुछ ट्रबल हो सकता है पर यह मानने नहीं वाली यह डारिकली जॉन के घर पर जाने के लिए रेडी हो जाती है हमें फिर से जॉन दिखता है और जिस आदमी को उसने किड्नेप किया था उसके हाथ पर वो बान देता है यह आदमी कहता है कुछ मिस्ट अं कुछ रहे हो इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है जॉन उसे धमकाता है और कहता है कुछ दिनों पहले तुम यहाँ आये थे तुम क्यूं यहाँ आये थे यह आदमी कहता है कि यहां तो मर्डर हुआ था इसलिए मैं देखने के लिए आये था जॉन बोलता है मर्डर भदबर होता है पुलीज का पूराशर्स जान की फ्रेंड मार्क पर ही था इस़ी अनों reject कर लिया है अब इस कहें को Над् logr परूस कर दें जैंस लियान यही लेनी के लिए वो जॉन को बुलाते है जॉन डिस्टाब है क्योंकि उसे नहीं लगता कि उसकी फ्रेंड ने इस सब किया होगा पुलिस टेशन में पुलिस इन्वेस्टिकेशन की फाइल स्विगरा हो देखता है यह डारेक्ली उठा लेता है पुलिस भी से ले जाने देते हैं क्योंकि उनके पास और कुछ कॉपीस है जब यह मॉटल में फिर से आता है तब हमें दिखता है कि मार्ग की वाइफ लिंडा वहा आती है वो जॉन से बहुत दिनों से बात करना चाहती थी पर जॉन उसे मिल ही नहीं रहा था जॉन पहली बार लिंडा को अंदर आने के लिए मना कर रहा होता है पर लिंडा फिर भी आ जाती है लिंडा उसे कहती है कि मार्ग ने एक अपेल दी है जिसमें वो कह रहा है कि उसने मर्डर नहीं किया है इसकी फिर से हीरिंग होने वाली है अब ये जॉन से पूछ रही होती है क्या तुम कोट में कहोगे कि मार्ग ये सब नहीं कर सकता अगर जॉन ने सच मुझ में कह दिया कि उसके फ्रेंड ने ये नहीं किया है तो शायद उसके फ्रेंड को कोई भी सजा नहीं होगी लिंडा जॉन से कहती है कि क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हारा फ्रेंट यह सब कर सकता है जॉन कहता है कि मुझे कुछ भी पता नहीं है जॉन को पता है कि उसके फ्रेंट ने नहीं किया होगा पर real culprit कुए इसे ढोलना बहुत important है जॉन confused है उसे पता नहीं है कि ये कौन कर सकता है लिंडा कहती है कि प्लीज आ कर टेस्टी मुनी दे दो पुलिस को मार्क का है जॉन की वाइफ के पास मिला था इसी वज़े से पुलिस ने मार्क को फ्रेम कर दिया है लिंडा रोने लग जाती है और कहती है कि प्लीज हमें help करो जॉन जादा disturb हो जाता है और लिंडा को घर से बाहर निकाल देता है जॉन पाच महिने तक अपने घर ने गया था जॉन अपने घर को फिर से देख नहीं सकता था इसे वज़े से पाच मेने तक वो घर ही नहीं गया उसके लैंडलोड का भी उसे कॉल आने लग जाता है और कुछ इशूस होने लग जाते है इसे वज़े से वो अपने घर में फिर से मुविन कर लेता है वो घर पोचता है जिस तरह से चीजे थी उस तरह से रख देता है कुछ सापसपाई वो करने लग जाता है इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कि लिंडा अपनी बेटी को स्कूल में चोड़ने के लिए स्टॉप पर आती है इसी स्टॉप पर उसके बेटी की क्लासमेट्स की मदर्स जो हती है इसे पता होता है कि लिंडा के हस्बन ने ये सब किया था इसे हेट करने लग गई है इन दोनों में यहां जगड़ा होजाता है लिंडा बहुत रोती है और अपनी बेटी को लेकर चाती है जॉन आसपा सी था और यह सर्वो देक रहा था रात में जॉन घर पर होता है और उसे लगता है कि कोई आदमी बाहर है एक आदमी घर के अंदर जाग रहा होता है जॉनों से पकड़ लेता है और उन्दर पूछता है तुम यहाँ क्या कर रहे हो यह आदमी कहता है कि मुझे लग रहा था कि घर पर कोई भी नहीं है इसलिए वो देखने के लिए आये था जॉन फिर इस आदमी को छोड़ देता है अंदर आकर जहाँ पर उसकी वाइफ कबड़े रखती थी वो उस टैंड को नोटिस करता है पुलिस ने क्राइम सीन्स के फोटोस लिये थे इस फोटोस से वो उसे कंपेर करता है इस चीज़ को आप याद रखना मुवी जैसे प्रोग्रेस होगी तब यह आपको काम आएगा यह जो सब हम देख रहे थे कि जॉन को पुलिस टेशन में बुलवाया गया था वो अपने घर में फिर से मूविन हो गया है यह मर्डर होने के बाद 5 महने के बाद का सीन्स थे इसके बाद हम फिर से मर्डर होने के बाद 6 महने के बाद का सीन्स देखते है जिसमें John ने एक आदमी को किड्नाइप कर लिया है उसे लगता है कि यही कल्पिट है John ने अभी-अभी इस आदमी का पेट तोड़ा है तो आदमी कहता है कि क्यों यह कर रहे हो अगर तुमें लगता है कि साचोच में मैंने यह मर्डर किया है तो पुलिस को तुम यह सब बता दो तुम क्यों मुझे फ्रेम करना चाहते हो हमें फिर से पास में ले जाया जाता है इस सीन में हम देखते कि John और लिंडा इन दोनों को पुलिस ने बुलवाया है इसे पहले माग को इन्होंने अरेस्ट कर लिया होता है रिंडा पुलिस से पूछ रही होती है कि क्यों आपने माग को अरेस्ट किया है उसे लगनी रहा होता कि माग ने मर्डर किया है पुलिस कहते है कि मर्डर सीन पर माग का हेर हमें मिला है John कहता है कि माग हमारे घर पर आता जाता रहता है तो ये बहुत ही normal है पर पुलिस के थे, तुम्हारे wife के mouth में हमें उसके hairs मिले थे इसका मतलब है जब murder हुआ था, तो Mark वही था, murder 9 बज़े हुआ था Mark कह रहा है कि वो घर था, पर हमें पता करने कोई भी जरिया नहीं है कि वो घर पर ही था माग कह रहा है कि उस वक्त वो अपने घर पर था पर पुलिस को पता करने का कोई भी जरिया नहीं है क्योंकि उस दिन बहुत ही बारिश हो रही थी उन्होंने अगर CCTV कैमेरेज भी चेक किये फिर भी उन्हें कुछ भी नहीं मिलेगा लिन्डा उस दिन अपने सिस्टर के हा गई थी इसी वज़े से माग घर पर था या नहीं ये भी वो कन्फरम नहीं कर सकती इसके बाद पुलिस जॉन को घर बेच देते और उन्हें लिन्डा से और भी कुछ बात करने होती है अब और भी कुछ इविडन्स पुलिस के पास है ये सब लिन्डा को समझाते है पुलिस लिन्डा को कहते है कि हमें लगता है मार्क और जॉन की वाइफ का दोनों का आफेर जल रहा था मार्क जॉन की वाइफ को कॉले से जानता था और इन दोनों का घर आसपास ही था क्योंकि इन दोनों ने मिल कर डिसाइड किया था कि ये दोनों ज़रा आसपास रहने चाहिए ये दोनों फैमिलीज एक दुसरे के अच्छे फ्रेंड्स थी मार्क ने उसके बिजनेस के लिए जॉन और उसकी वायविससे पैसे भी लिए थे पुलिस के पास मार्क और जॉन की वायव ये दोनों बहुत बाते करते थे Cambry records है मुर्डर से जॉन की वायव का फोन गायाब था इसका मतलब है मार्क इसे cover up करना चाहता था माक ने जौन की वाइफ को एक मैसेज भी लिखा था इस मैसेज में था कि प्लीस मेरी वाइफ को कुछ भी नहीं बताना इन सबसे पूलिस ने confirm किया था कि माक नहीं जौन की वाइफ को मारा होगा लिन्डा को अव ये सब पता चल चुका है तो डार्डली मारक के पास आती है मारक को सब पुछती है कि तुम भाग क्यूं गए थे मारक कहता है कि हम दोनों का बहुत ही जगड़ा हो गया था यह जो जगड़ा हो था यह भी जॉन की वाइफ की वज़े से हुआ था क्योंकि Mark हमेशा उसके पास जाता रहता था लिंडा भी शक करने लग गई थी कि Mark का और John की वाइफ का इन दोनों का अफिर है इसी चीज़ को लेकर Mark और लिंडा का जगड़ा हो गया था Mark frustrated हो गया था और directly John के वाइफ के पास आ गया था उसके अच्छी फ्रेंड थी तो उसे वो बात करना चाता था अब Mark लिंडा से कहता है कि जब मैं John की वाइफ के पास था तब मुझे और एक आदमी दिखा था जो डोर पर आया था इस आदमी के बारे में उसने पुलिस को नहीं पताया है अगर उसने पुलिस को यह सब कहे दिया तो यह कन्फर्म हो जाएगा कि Mark ज़ॉन की वाइफ के घर पर था पर अभी तक यह कन्फर्म नहीं है इसके बाद हमें फिर से प्रेजेंट दिखाया जाता है ज़ॉन ने एक आदमी को किन्नैप किया है आज Mark का कोट था जिसमें John टेस्टिमोने दे सकता था कि Mark ने कुछ भी नहीं किया है पर वो कभी आया ही नहीं Linda John के घर पर आ जाती है वो अंदर आकर देखती है कि John ने किसी को किन्नैप कर लिया है उसे पुछती है कि यह सब क्या है तो John उसे सब को situation समझाता है Linda John को कहती है कि इस आदमी को तुम जाने दो इसने कैसे murder किया हो सकता है John को 100% लगता है कि यह ही killer है Linda फिर बोलती ही कि अगर तुमें लगता है कि यह killer हो सकता है तो तुम अब court चलो Mark ने यह सब नहीं किया है यह code में बोल दो John अभी भी confused है Linda से कहता है कि इसने अभी तक confirm नहीं किया है कि उसने ही मेरी wife को मारा था जब तक John को मालूम नहीं हो जाता कि कि इसने उसकी wife का murder किया था तब तब वो कुछ भी करना नहीं चाहता इसके बाद हमें फिर से पास दिखाया जाता है John अपनी wife के murder का investigation करने लग जाता है प्रैम सिन की फोटो उसके पास है तो जिस तरीके से घर था उसी तरीके से सब को जो recreate करता है जिस तरीके से घर में खुल में करा पड़ा था वो सब वो वैसे ही लगा देता है रिंडा फिर से जॉन को समझाने के लिए घर पर आती है कि वो गवाई दे कि माक ने ये सब नहीं किया है तो सब घर देखकर वो शौक हो जाती है जॉन फिर उसे कहता है कि मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूँ मैं इस चीज से मुवान नहीं कर पा रहा जब तक मुझे पता नहीं चल जाता कि मेरी वाइफ का मर्डर हुआ क्यू था इसके बीचे रिजन क्या था तब तक मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा इंडा कहती है कि क्या तुम्हें सच में लगता है कि मेरे हस्बंड नहीं क्या होगा जॉन कहता है कि ऐसा मुझे नहीं लगता जॉन फिर उसे कपड़ों का स्टैंड दिखाता है जॉन कहता है कि जिस रात मर्डर हुआ था तो यहाँ पर मेरी वाइफ की अंडर्वेर थी दोर पर कोई आया होगा इसलिए उसने उसे कवर कर दिया था अगर उस दिन मार्क आया होता तो वो डारिटली उस अंडर्वेर को बेटरू में जाकर रखा थी पर उसे पता था कि मार्क नहीं है कोई और था इसलिए उसने सिर्फ इसे कवर कर दिया जान को यह मालूम है क्योंकि उसकी वाइफ की हमेशा की यह आदत थी जान की वाइफ का फेस एक टॉवेल से कवर कर दिया गया था और यह टॉवेल मार्क नहीं उन्हें गिफ्ट किया था जौन केता है कि माक यह नहीं कर सकता। फिर से hopeful बनती हैं। कहती है कि यह सब चीजे तुम police को बता सक्ते हो। वो जौन केता है कि मैंने already बता दी है। पर वो इसे मानने रहे। जौन फिर लिंडा को कहता है कि मुझे तुम help करो। हम असली यह किस ने किया था इसे ढूंड लेंगे इसके बाद हम फिर से प्रेजन्ट में आ जाते है जॉन रूम से बाहर निकल जाता है और जिस आदमी को जॉन ने किन्नेप किया था उसके साथ लिंडा है यह आदमी लिंडा से कुछ बात करना चाता है लिंडा इस आदमी की मूँ से पट्टी निकालती है ये आदमी कहता है कि जॉन है रियल किलर है मैं उस रात इस घर पर आया था मैंने जॉन को वहा देखा था कुछ दिनों पहले लिंडा को भी ये शक गया था ये क्यों गया था अब हम देखेंगे लिंडा जॉन को हेल्प करने लग गई थी रियल कातिल को ने इसे ढूणने के लिए एक दिन जब वो घर पर आये तो जॉन की वाइफ का सेलफ़न वहा था ये वही सेलफ़न है जो पुलिस ढूणनी पा रहे है जब जॉन को उसने गन्फरंट किया तो जॉन बोला कि मेरी वाइफ की और मेरी बहुत सारी परसनल फोटो जिसमें थी कि मैं डारेक्ली पुलिस को नहीं दे सकता था बनने से पहले जॉन की वाइफ ने एक टेक्स्ट लिखा था इसमें उसने एक इनिशियल लिखा था जिसका नाम था एल अब इसे पता नहीं है कि वो क्या टाइप करना चाहती थी मर्डर किस तरह से हुआ होगा इसे फिल से रिक्रियेट करने की कोशिश करी जॉन कहता है कि मेरी वाइफ कीचन में थी जब मैं मर्डर हुआ था मर्डर ने उसका गला दबाने की कोशिश की और ये डारेकली लिंडा का गला भी दबाने लग जाता है लिंडा बहुत ही डर जाती है और डोर की तरफ भागती है जॉन कहता है कि मैं यही प्रूव करना चाहता था अगर तुमें कोई मार रहा है तुम डारेकली डोर के पास भागोगी जॉन की वाइफ पेट्रूव के पास भागी थी यह उसे बहुत ही सस्पिशिस लगता है पर अब यह सब जॉन ने जो किया है यह देखकर लिंडा बहुत ही डर जाती है लिंडा को शक होने लग गया था कि जॉन ने यह मरडर किया होगा लिंडा फिर अपने हस्बर्ण मार्क से मिलने के लिए आई थी वो मार्क से बोली क्या तुमें लगता है कि जॉन ने क्या हो सकता है मार्क बोला यह मुझे इससे फरक नहीं पड़ता अगर जॉन ने चाहा तो टेस्टिमोने देखकर मार्क को जेल से बहार निकाल सकता है यही इंपोर्टन्ट है वो लिंडा को समझाता है कि अगर तुम जॉन पर ही शक करने लगे तो जॉन गवा ही नहीं देगा वो उसे एक कुछ भी ना करने के लिए कहता है अब हमें फिर से प्रेजेंट दिखाय जाता है भागता है पर लिंडा डोर बन कर लेती है जल्दी से पुलिस को काल लगा देती है जौन एक हतोड़ा लेता है और दरवाजे को तोड़ने लग जाता है यह दरवाजा तोड़ कर इस आदमे को मारने वाला होता है तब यह आदमी कहता है कि मैं यही था जिस रात murder हुआ था मैंने उस रात crime scene पर Mark को देखा था Linda कहती है कि जूट बोल रहा है यही असली killer है यहादमी कहता है कि अगर मैं killer हूँ तो यह मुझे क्यों बचाना चाते थे यहादमी सच बता देता है कहता है कि जब मैंने कहा कि तुम कर रहे थे अब इस आदमी के पास चाकू था यह जौन को केसे पता है यह हमें flashback में पता चलता है flashback स्टार्ट होता है और हमें दिखता है कि जौन ने अब decide किया है Mark ने उसके wife को नहीं मारा है कि वो court में कहेगा यह सब wife के mother पता चला वो जौन के घर पर आये उसे बहुत उन्होंने गालिया दी वो यही मानते थे कि Mark murderer है और उसे सजा होनी चाहिए जौन का भी भी fix था कि Mark के लिए वो गवाई देगा पर जौन जब रात में एक super shop में गया तो इस shop का owner जौन को जानता था यह जौन को बोला कि मेरे पास कुछ है तुम्हें दिखाने के लिए जिस रात murder हुआ था एक आदमी वहाँ आया था और उसने एक knife buy की थी इस आदमी की गाड़ी की number blade भी जौन को मिल जाती है यह सब information उसने पुलिस को दी और पुलिस ने इसे ignore कर दिया क्योंकि माग के खिला बहुत जादा सबूत है जौन ने फिर एक पुलिस ओफिसर को बहुत सारे पैसे दिये इस पैसो के बदले में वो number blade किसकी थी यह information जौन ने निकल वाई इसके बाद वो उस आदमी के पास गया और किर्णाप करकर लेकर आ गया फिर से present हम देखते है तो उस आदमी से माग का पूछ रहा है कि उस रात वो वहाँ क्या कर रहा था उसके पास वो knife क्यों थी यह आदमी फिर सब कुछ कहने लग जाता है यह आदमी कहते है कि मेरी wife का और माग का चकर चल रहा था मैं Mark का ही पीछा कर रहा था इसलिए Mark को मारने के लिए मैंने knife by की थी मुझे उस दिन लगा था कि Mark मेरी wife के पास आएगा Mark जब उसके घर से बहार निकला तब से मैं उसका पीछा कर रहा था पर वो directly तुम्हारी wife के पास आया मैं उपर गया और मैंने दरवाजा खट-कटाया था तभी मुझे वहाँ मार्क दिखा मुझे लगा कि मार्क का और मेरी वाइफ का चक्कर नहीं चल रहा है और उसके बाद मैं वहाँ से निकल गया जॉन को अब 100% लगता है कि उसने फ्रेंड नहीं किया है लिंडा फिर से उससे समझाने लग जाती है कि मेरा हस्बन ये नहीं कर सकता तभी हमें दिखता है कि वह अब पुलिस आ जाते क्योंकि लिंडा ने अभी-अभी कॉल किया था जॉन अब किसी की भी मानने नहीं वाला और वो डोर ओपन करने के लिए जा रहा होता है उसे अब सब कुछ इंफर्मेशन मिल चुकी है तो वो फिर से सोचने लग जाता है वो सुचता है कि उस राद अगर मार्क काया था तो अंडर्वेर हॉल में ही क्यो थी फोन पर उसकी वाइब जब मैसेश टाइप कर रहे थी तो वहाँ एल लिखा हुआ था इसके बाद जिस आदमे को उसने किन्नेप किया था उसने जब बोला कि ये सब जॉन ने किया है तो लिन्डा क्यू उसे फ्रेम करना चाहती थी तो वो फेगर आउट कर लेता है कि लिन्डा ने ही ये सब किया होगा लिन्डा को शायद लगा था कि मार्क का और जॉन की वाइफ का अफेर चल रहा है इसलिए वह आहां आई होगी अब जॉन डोर ओपन करने ही वाला है तब ही हमें दिखता है कि जिस आदमी को उसने किन्नैप किया था उससे लिन्डा मार देती है चुम्ने मार्क और जो आदमी किन्नैप होगा था उसकी वाइफ का अफेर चल रहा था ये चीज जॉन की वाइफ को पता चल गई थी इसलिए मार्क ने उसे कहा था कि प्लीज मेरी वाइफ को कुछ भी मत बताना उस राद लिन्डा से मार्क का जगड़ा हो गया था उसलिए वो जॉन की वाइफ के पास गया क्योंकि उसकी अच्छी फ्रेंड थी लिन्डा भी मार्क का पीछा कर रही थी वो भी मार्क का पीछा करते करते जॉन की वाइफ के घर पर आ गई जब मार्क वहाँ से निकला तो वो घर में आई उसने जॉन की वाइफ को कहा कि तुमने ये सब क्यों किया है और उसके बाद उसे मारने लग गए उसका गला दबाने के उसने कोशिश की पर उसने रियलाइज किया जो वो कह रही है गलत कह रही है पर तब तक बहुत ही देर हो चुकी थी जॉन की वाइफ डर गई थी लिन्डा पर क्रिमिनल चार्जर लग सकते थे इसलिए लिन्डा ने चाको लिया और जॉन की वाइफ को उसने मार डाला लिन्डा ने जो आदमी किन्याप हुआ था इसको भी आप मार डाला है लिन्डा जॉन को कहती है कि हम पुलिस को कह सकते है कि इसे आदमी ने मर्डर किया था लिन्डा गिर्गिना ने लग जाती है वो कहती है कि मेरी बेटी है मेरा हस्बन है, हम फिर से फैमिली बन सकते है, प्लीज हमें हल्प करो जॉन को पता है कि लिंडा ही मर्डरर है, तो यह मानने नहीं वाला जॉन आगे जा रहा होता है, तो हतोड़े से अपने आपको इमार डालती है जिस हतोडे से murder हुआ था और Linda ने भी अपने आपको मारा था पर उस टाइम उसने अपने fingerprint उस हतोडे पर नहीं आने दिये थे हतोडे पर John की fingerprint से पुलिस को लगता है कि John ने ही यह सब murder किये थे आगे चल कर जब यह सब चीज़े वो देखता है तो Linda ने जिस murder से John की wife को मारा था यह murder weapon उसे मिल जाता है Linda ने खुदखुशी करनी कोशिश की थी वो hospital में थी और अब वो फिर से होश में आ चुकी है John पुलिस को कुछ भी नहीं कहता और यह सजा खुद काटता है John की family तो बरबात होई चुकी है अपने friend को एक chance मिल सकता है अच्छी life जीने का इसलिए सब कुछ इलजाम वो अपने आप पर ले लेता है यही movie end हो जाती है अगर आपको यह video अच्छा लगता है तो प्लीज इस video को like कर दीजेगा बहुत सारी movies इस तरह की लेकर आता है तो तो प्लीज चानल को subscribe कर दीजे और बेल इंडूपिशन आइकों दबने मत भूलिये फिर से मिलेंगे और एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये